नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी और आप देख रहे हैं Zee Business. आप सभी को दशहरे की ढेरों शुभकामनाएं। बुराई पर अच्छाई की जीत का संदेश देने वाला त्योहार दशहरा बाजार और निवेशकों के लिए भी कई संदेश देता है। राम का चरित्र और रावण का अहंकार, इन दोनों में ही बाजार के लिए बड़े रहस्य छिपे हुए हैं। आज हम उन्हीं रहस्यों से पर्दा उठाएंगे और बताएंगे कि कैसे राम और रावण से मिली शिक्षा आपको बाजार में एक अच्छा निवेशक या फिर एक अच्छा ट्रेडर बना सकता है। तो आइए करते हैं शुरुआत राम और रावण के मार्केट मंत्र, जहां हमारे साथ जुड़ रहे हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर Anil Singhvi. बहुत बहुत शुक्रिया सर, हर बार ये सीरीज़ करके आपके साथ मज़ा आता है। बट ये हम एक इंटरेस्टिंग शो आज जो लेकर आए हैं, राम और रावण के मार्केट मंत्र, इससे हम क्या सीख सकते हैं? अब ऑफ कोर्स भगवान राम से तो हम क्या कुछ नहीं सीख सकते, ये तो आ, हम सभी जानते हैं और ग्रो अप भी करा है इन सभी आइडियल्स के साथ, बट रावण से भी कुछ सीख सकते हैं।
बिल्कुल दीप, और इस बार थोड़ा सा हमने इसीलिए अलग कॉन्सेप्ट भी बनाया है क्योंकि आमतौर पर हमेशा हम ये करते हैं विजय मंत्र या विजय विजयादशमी के मार्केट मंत्र, ये शोज़ हमने बहुत किए हैं, लेकिन सोचा क्या अलग और क्या नया किया जाए, और सीखने की कोई सीमा नहीं है।
हम्म जी। हम्म
आप आ, अच्छे से अच्छे व्यक्ति से, भगवान से बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन क्या कुछ दूसरों से भी सीख सकते हैं, जैसे कि रावण।
हम्म जी। हम्म
रावण में भी ऐसा तो है नहीं कि सारी की सारी बुराइयाँ थी, एक आध अच्छाइयाँ भी थी।
जी।
तो अच्छाइयों के मामले में अगर आप देखें तो वो बहुत बड़े ज्ञानी थे, गजब का ज्ञान था।
हम्म
और आपको ध्यान ही होगा कि कैसे भगवान श्री राम ने लक्ष्मण जी को भेजा था कि जाइए उनसे ज्ञान लेके आइए।
यस सर, हाँ बिल्कुल। हम्म
सो एक तो ये कि उनके ज्ञान से क्या सीखा, दूसरा ये कि उन्होंने जो गलतियाँ की वो हम ना करें, ये भी तो अपने आप में सीख है।
हम्म राइट, ये भी हाँ हाँ ऑफ कोर्स।
तो भगवान श्री राम की जो अच्छाइयाँ थी उनसे हमें क्या सीखना है, और रावण की क्या बुराइयाँ थी जिससे हमें बचना है।
हम्म जिससे बचना है।
आज का शो इसी के नाम पर, दोनों चीज़ें होंगी।
हाँ, तो ये इंटरेस्टिंग हो गया कि क्या अच्छाइयाँ सीखनी है और क्या बुराइयाँ अवॉइड करनी है।
एग्जैक्टली।
अच्छा।
मतलब क्या मार्केट में ना दीप, बहुत बार ऐसा कहते हैं कि आपको क्या नहीं लेना है, क्या नहीं खरीदना है, अगर आपने वो लिस्ट बना ली या वो पैरामीटर सेट कर दिए तो 95% स्टॉक तो आपके ऐसे ही कट जाएंगे कि नहीं लेने वाली कैटेगरी में 95% आ जाएंगे, 5% फिर बचे ना, उन्हीं में से आपको ढंग ढंग के 5-15 शेयर ढूंढने।
हम्म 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 हाँ करेक्ट। हम्म जी,
तो क्या नहीं करना है वो अगर समझ गए तो मैक्सिमम काम हो गया।
तो मैक्सिमम काम वही हो गया। चलिए, ये तो इंटरेस्टिंग थीम लेकर आई है, तो आ, समझते हैं सर, फिर आपके साथ करते शुरुआत, क्योंकि आपने कहा कि क्या नहीं सीखना है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो रावण के लिए कहा जाता है कि बहुत वो अहंकारी हुआ करते थे, जरा इसके बारे में समझाएं, फिर इसकी लर्निंग हम हम क्या ले सकते हैं।
जी हाँ, एक ही तो सबसे बड़ी बुराई थी रावण में, अहंकार वाली। अगर वो नहीं होता तो रावण रावण ही नहीं होते।
हम्म
और यही अहंकार हम में से बहुत लोगों को आता है, मुझ में भी आता है, बाकी लोगों में भी आ सकता है कि मेरे को मार्केट आता है, मैं मार्केट को समझता हूँ और मैं पूरी तरह से समझ चुका हूँ, वो कई बार हम मजाक में कहते हैं कि आमतौर पर ये वाली with due respect to all M B S in the world, आपने भी किया?
हम्म यस सर। हम्म जी। <laughs> नहीं।
अच्छा फिर ठीक है, <laughs> कम से कम यहाँ, यहाँ नहीं, कम से कम मैं तो यहाँ सेफ हूँ।
<laughs> बचा हुआ, बचा हुआ मैं।
नहीं तो कई बार वो एम बी ए का फुल फॉर्म यही कहते हैं गुजराती में, मने बद्दू आवड़े छे, <laughs> मुझे सब आता है।
हाँ, सब आता है मुझे।
सो वो, वो मजाक में कहा जाता है। सो हम भी है ना मार्केट में ये गलतफहमी पाते हैं, मुझे सब आता है, मुझे मार्केट मालूम है, मुझे ये सब, ऐसा है नहीं।
हम्म,
मार्केट को हम हंड्रेड परसेंट कभी सीख ही नहीं सकते, समझ ही नहीं सकते। और मैं तो इस साल बार बार कहता हूँ, दो हज़ार बाईस में जो कुछ हमने पिछले तीस साल में सीखा है वो रीराइट हो रहा है, है ना, नया सीखने को मिल रहा है, जो पहले सीखा हुआ काम ही नहीं आ रहा।
एब्सोल्युटली नई चीज़ सिखाती है, बिल्कुल सर, बिल्कुल
सो कभी भी ये गलतफहमी ना रखें कि मुझे मार्केट पूरा आ गया, ये अहंकार आना ही नहीं चाहिए, ये ईगो नहीं होना चाहिए, मुझे तो आता है, तुम मुझे क्या बताओगे, तुम मुझे क्या सिखाओ।
नहीं आना चाहिए। Correct,
चलो कोई आदमी हो सकता है जिसके साथ आपका आ भी जाए, मार्केट के सामने तो बिल्कुल अहंकार आना नहीं चाहिए। इसलिए बार बार हम कहते हैं market is supreme, market is God, जो भगवान कहे, जो भगवान करे वो सही।
राइट, करेक्ट,
अगर वो चीज़ समझ में आ गई तो फिर आप गलती मार्केट की नहीं निकालेंगे, फिर ये सोचेंगे कि मैंने क्या गलत किया, मैं क्या सीखूं।
right,
और ये तो हो गया इन्वेस्टर्स के लिए कि बजाय मार्केट में गलती ढूंढेंगे, अरे इसको तो ऊपर जाना था नीचे चला गया, नीचे जाना था ऊपर चला गया, मार्केट बेकार है, बोल दो बेकार है, मार्केट का क्या गया, हाँ बेकार है तो बेकार है, फिर नुकसान किसका है।
राइट. कितने लोग कहते भी हैं कभी कभी जवाब समझ आएगा। हम्म, अच्छा तो हमारा है
इसलिए मार्केट को पूरा समझ चुके हैं, ऐसी गलती न करें और मार्केट को भगवान माने। ये इन्वेस्टर्स के लिए। ट्रेडर्स के लिए भगवान क्या है?
भाव।
भाव ही भगवान है।
हाँ, बिल्कुल।
भाव और भावनाओं, इन दो का तो खेल है स्टॉक मार्केट।
हम्म, एग्जैक्टली।
तो भावनाएं तो आपके काबू में रहती नहीं है, कभी ग्रीड, कभी फियर, कभी लालच और कभी डर, इसी के बीच में हम झूलते रहते हैं।
हम्म, हम्म, राइट,
तो भावनाओं को तो काबू में करना मुश्किल काम है, लेकिन भाव जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है वही सत्य है, वही शाश्वत सत्य है।
हम्म,
तो इसलिए कोई कुछ भी कहे, लेकिन अगर कोई स्टॉक का भाव एक्स है तो वो एक्चुअल है आपके सामने।
राइट,
इसलिए ट्रेडर्स को जब ट्रेड करना है, और ट्रेडर्स भाव को ट्रेड करते हैं, फंडामेंटल्स या कंपनी के बिजनेस को नहीं, करेक्ट।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली,
जब आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो भाव के हिसाब से ही आपको ट्रेड करना है, वैसे ही स्टॉप लॉस लगाने और वैसे ही टारगेट रखने हैं, और कोई चीज़ वहाँ काम नहीं आती।
समझ गया।
अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो मार्केट के सामने लड़े भिड़े, उनकी गलती निकालने की कोशिश न करें। गलत हुए तो हम हुए, मार्केट नहीं। बस ये भावना आ गई, आधी जंग आपने जीत ली।
हम्म, तो वो अहंकार नहीं रखें, गलती सुधारें।
अहंकार तो चाहिए। देखो जब तूफान आता है तो बड़े बड़े पेड़ गिरते हैं, जो घास होती है ना नरम वाली, वो जैसे झुक जाती है, और तूफान निकल जाता है, घास वापस खड़ी है, पेड़ आड़े हो गए।
हाँ, झुक जाती है, बिल्कुल बची रहती है। करेक्ट, समझ गए, विनम्र रहें।
इसलिए विनम्र रहें।
अच्छा, इसके सामने तो भगवान राम तो एग्जैक्टली ऑपोजिट थे, वो तो संयम भी थे, शांत भी थे। जरा इसके बारे में समझाएं।
हाँ बिल्कुल, वो इसी सेम वही है ना, दोनों फीलिंग, greed and fear, संयम और शांत रहने का वही है।
हाँ, greed and fear, हाँ,
लालच है तो भी शांत रहना है, डर है तो भी संयम रखना है, है ना।
राइट,
लालच का मतलब कूद हाथ को सब कुछ घर बाहर बेच के इसके उससे सबसे उधार लेके पैसा लगा दूँ, ये लालच है, तुरंत बन जाएगा, फटाफट बन जाएगा, बहुत सारा बन जाएगा ना।
हम्म,
और जब लगा लिया है पैसा, इन्वेस्ट हो गए, बाजार ख़राब हो गया, बस ये तो ख़त्म ही हो जाएगा, बंद ही हो जाएगा, ताला लग जाएगा, ऐसा भी नहीं होता।
राइट,
हो सकता है आपके कुछ एक स्टॉक ऐसे हों जिसमें बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो जाए, वो पॉसिबिलिटी है, बट ओवरऑल मार्केट को आप देखोगे तो पैसा तो बनता है, यही बनता है।
बनता है।
इसलिए भगवान श्री राम से आपको निवेशक के तौर पर ग्रीड और फियर के माहौल में दोनों में वीतराग बने रहना है।
हम्म,
न जब लालच आए तो बहुत ओवर डन कर दें, और न कि जब डर लगे तो मतलब बिल्कुल ही ऐसा लगे कि मैंने क्या ज़िंदगी में गलती कर दी, वापस क्या होगा।
वही तो, हाँ, वो भावनाओं के साथ जो बह जाते हैं वो नहीं करना है।
एग्जैक्टली। और ट्रेडर्स के लिए दीप यह है कि आ, शांत और संयम रहने का एक ही तरीका कि जितनी लीवरेज पोजीशन कम रखें, क्योंकि देखो ट्रेडर है तो करेंगे तो ही, आप और मैं कुछ भी बोलें ऐसा तो होगा नहीं कि नहीं करेंगे, लेकिन जितनी आप कंट्रोल में कर सकें, कम रख सकें और आपकी हेजिंग और रिस्क मैनेजमेंट के साथ रख सकें, ये है।
हम्म हम्म करेक्ट सर। हम्म हम्म
तो संयम और शांत रहने के गुण दोनों को चाहिए, ट्रेडर्स को भी इन्वेस्टर्स को भी।
डन सर। अच्छा, फिर दूसरा बताएं, रावण के कौन सी ऐसी खराब चीज़ है जिससे हमें दूर रहना चाहिए सर?
देखो दूसरा सिंपल है, रावण के अवगुण में एक ही था कि उन्होंने अपने ज्ञान का सही इस्तेमाल नहीं किया।
हम्म जी हाँ, ज्ञान तो बहुत था।
ज्ञान तो बहुत था। क्या होता है कि है ना, एक कोच है जो आपको सिखाता है कि भाई जब तुम जाओगे ना पिच पे, ऑफ स्टंप के बाहर की बॉल आएगी तो ऐसे छोड़ देना है, मिडिल लेग पे मिले तो पीछे थर्ड मैन के ऊपर से मार देना, ये ये सारी चीज़ें वो आपको सिखाता है, लेकिन अल्टीमेटली जाके तो आपको खेलना है, है ना।
हम्म हम्म जी, सिखाता है। करेक्ट सर। हम्म
तो रावण का के केस में ये था कि उन्होंने ज्ञान का सही इस्तेमाल नहीं किया, उनको पता सब कुछ था।
हम्म
सिमिलरली इन्वेस्टर्स सबको मालूम है कि खराब क्वालिटी का शेयर नहीं लेना, जहाँ कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यू है वो नहीं खरीदना, जहाँ प्रमोटर्स थोड़ा सा उन्नीस बीस दिखता है वो नहीं लेना है, लेकिन जब लेने जाता हो यही तो तेज बढ़ेगा, यही जल्दी भागेगा, वो हो जाता है, वो नहीं करना है।
हाँ, एब्सोल्युटली। हम्म करेक्ट। हम्म वो नहीं करना।
तो ये एक बड़ी चीज़ है। और दूसरा ये कि जो कुछ भी पढ़ाई आपने की, जो कुछ सीखा है, मतलब कई बार कहते हैं ना ये तो बुकिश नॉलेज है।
हम्म
अरे बुकिश नॉलेज इसलिए है बुक में कि वो नॉलेज काम की है।
knowledge एग्जैक्टली. Hmm
तो वो बुकिश नॉलेज को खाली ऐसे नहीं पढ़ के छोड़ दिया, प्रैक्टिकल नॉलेज तो अरे भाई प्रैक्टिकल नॉलेज का अपना एक, एक वैल्यू है। बुकिश नॉलेज आप बुक पढ़कर फिर एग्जाम देने जाएंगे वो प्रैक्टिकल है, तो बुक नहीं पढ़ेंगे तो एग्जाम क्या देंगे, कोचिंग नहीं हुई तो खेलेंगे क्या।
correct, yes, एग्जैक्टली exactly.
सो दोनों को आपको साथ में लागू करना है, ये ध्यान में रखें। तो ज्ञान का सही इस्तेमाल करें, ये सीखना है आपको रावण से और राम से।
Hmm अंडरस्टूड. और इसके, हाँ, इसके सामने का क्या?
राम के केस में एक बात थी कि उन्होंने हमेशा सही बात का साथ दिया, करेक्ट।
जी हाँ, वो कहते हैं यस एग्जैक्टली।
उनको मर्यादा पुरुषोत्तम इसीलिए कहा जाता था कि जो सही है वो सही है, गलत है गलत, ठीक है।
हम्म
अपने सिंपल सी चीज़ राम, भगवान श्री राम से यही सीख सकते हैं कि जो सही है वही सही है, यानी कि जो कंपनियां अच्छी है वही शेयर आपको खरीदने।
राइट,
ब्लू चिप्स, बेहतरीन क्वालिटी की, top class management, proven track record, लंबे समय से चल रही है, बस यही तो चाहते हैं।
एग्जैक्टली.
तो वो सही बात का साथ है। और जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए भगवान श्री राम से जो आपको सीखने लायक है वो ये कि हमेशा से आप डिसिप्लिन के तौर पर, अब वो डिसिप्लिन हर तरह का होता है। डिसिप्लिन कैसा दीप, एक डिसिप्लिन होता है आपकी क्वांटिटी का, कि आपको कितना ट्रेड करना है।
यस, हम्म।
दूसरा डिसिप्लिन होता है आपके स्टॉप लॉसेस का, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल।
तीसरा डिसिप्लिन होता है आपकी माइंडसेट का, इमोशंस का।
राइट।
अगर ये तीन डिसिप्लिन आपने बना लिए एज ए ट्रेडर, या आपने अपनी पोजीशन को भी कंट्रोल में रखा, आपने अपना रिस्क मैनेजमेंट और स्टॉप लॉस भी लगा के रखे, और आपने अपनी भावनाओं को साइड में रख के प्रॉपर स्किल्ड तरीके से टेक्निक के साथ ट्रेडिंग की, तो आपका काम हो गया।
जी। हम्म। हम्म।
तो भगवान श्री राम से ये सीखना जरूरी कि हमेशा से आप सही बात का साथ दें, तभी जाकर आपका काम बनेगा।
काम हो जाएगा। राइट। सही बात का साथ दें, सही पाथ पर चलें और उसके सामने ज्ञान का सही इस्तेमाल करें।
एब्सोल्युटली।
ठीक है सर। अच्छा, अगला अवगुण अगर <laughs> रावण की बात करें, ये इंटरेस्टिंग है, बेवजह रिस्क लेकर बड़ा दाव लगाए, और ये तो हमने देखा भी था रामायण में उन्होंने जो किया था, जरा समझाएं इसके बारे में।
<laughs> अच्छी खासी देखो, अच्छी खासी सोने की लंका थी, खाली एक सीता माता जी के अपहरण करने के चक्कर में उन्होंने पूरी ज़िंदगी भर की अपनी ज्ञान को दाव पे लगा दिया, अपनी देश राजधानी को दाव पे लगा दिया, अपनी प्रजा को दाव पे लगा दिया, अपने परिवार को दाव पे लगा दिया।
एग्जैक्टली, बड़ा एम्पायर था। जी। जी। एग्जैक्टली।
कई बार मुझे ट्वीट आते हैं, मैसेज मिलते हैं, सर ये स्टॉक में तो बर्बाद हो गया, मेरा सब खत्म हो गया, मैंने ये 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 स्टॉक ले लिया था, ये हो गया।
जी। हम्म।
अरे भाई, आप एक ट्रेड गलत होने पे कैसे बर्बाद हो सकते हैं?
जी।
करेक्ट?
इतना क्या कर दिया कि एक ही, हाँ कैसे हो गया, गड़बड़ है।
पूरा पूरा जीरो कैसे? तो या तो फिर कुछ ना कुछ बेसिक थॉट प्रोसेस में गड़बड़ है।
बिल्कुल।
सो, रावण से हमें ये सीखना है कि कोई भी एक गलती, ध्यान से सुनिएगा, कोई भी एक गलती आप इतनी बड़ी ना करें कि ज़िंदगी में दूसरी गलती करने लायक ना रहें, क्योंकि गलतियां तो हम करेंगे, जब तक जिंदा रहेंगे गलतियां करेंगे, रोज करेंगे, ये तो खत्म होने वाली नहीं, लेकिन कितनी बड़ी करनी है।
हम्म। हाँ, एग्जैक्टली. Correct sir, करेक्ट सर. जी। हाँ।
कई बार कहते हैं ना कि जो जितना बड़ा आदमी उतनी बड़ी गलती करता है। तो अपने आप को छोटा आदमी मानो और छोटी छोटी गलतियां करो।
हाँ, करेक्ट। छोटी छोटी गलतियां करो।
कोई भी पोजीशन लो, इतनी ना लो कि आपको ये लगे भाई कि अब मैं तो ख़त्म।
हम्म।
सो एक या दो ट्रेड में है पूरी की पूरी कैपिटल दाव पे ना लगा दें, ये ट्रेडर्स के लिए भी और इन्वेस्टर्स के लिए भी। एक या दो शेयर ही आप इतने ना खरीद लें कि पता चला कि अगर वही दो कंपनी नहीं चली तो खेल खत्म।
हम्म। करेक्ट, खेल खत्म, तो सारा दाव उधर ना लगाएं।
भाई या पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करो इन्वेस्टर तो, और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आप ये मान के चलो कि पांच ट्रेड आप लोगे तो कम से कम पहली चीज़ तो पांच ट्रेड के लायक कैपिटल एलोकेट करके रखो।
करेक्ट सर। हम्म।
पांच में से तीन नुकसान में भी जा सकते हैं, दो जो प्रॉफिट में जाए वो उतना प्रॉफिट बना ले कि तीन का नुकसान भी कवर करे और प्रॉफिट भी आए, तब तो आप ढंग से काम कर रहे हो।
कवर हो जाए। हम्म।
सो इसलिए आपको रिस्क समझकर प्रॉपर तरीके से पैसा लगाना है, चाहे आप इन्वेस्टर हैं चाहे ट्रेडर हैं, ये दोनों के लिए।
हम्म।
तो बेवजह अनाप शनाप के रिस्क लेकर मतलब सब कुछ एक साथ दाव पे लगा दूं, जो होगा देखा जाएगा, और तो फिर देखने की ज़रूरत नहीं है, क्या होगा वो पता ही है।
हम्म। हम्म। करेक्ट सर, करेक्ट, जो होगा देखा जाएगा।
<laughs> जो होगा देखा जाएगा मैं तो सबको मालूम है क्या होता है। अब आप ये सोचो कि मैं 300 की स्पीड से गाड़ी चलाऊंगा, जो होगा देखा जाएगा, तो फिर पता है क्या होगा, उसमें देखना क्या है, फिर देखेंगे दूसरे देखेंगे, आप क्या देखोगे, वो वाली चीज़ है।
एब्सोल्युटली। रिस्क तो वहीं पे, बिल्कुल मालूम ही अंजाम क्या होगा। करेक्ट सर। हम्म, वो बात है। और सामने राम का कौन सा गुण रहेगा सर फिर?
राम का एक जो गुण है वो है वनवास का।
हम्म, पेशेंस थी।
चौदह साल के लिए वनवास मिला, ठीक है। चौदह साल के वनवास के बाद सोचो उन्हें क्या मिला, अयोध्या की राजगद्दी वापस, राम राज्य करने का सुअवसर, यानी कि अगर आप मुश्किल परिस्थितियों में लंबे समय के लिए धैर्य धीरज के साथ इन्वेस्टेड रहते हैं, चौदह साल के लिए लगाओ पैसा, देखो फिर कैसे पैसे बनते हैं, है ना।
जी। जी। हम्म। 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 राइट, रिवॉर्ड देखो। राइट, करेक्ट।
तो भगवान श्री राम से ये सीखे कि वनवास की तरह लंबा समय आपका इन्वेस्टमेंट में होना चाहिए।
हम्म। वो भरोसा रहना चाहिए, कन्विक्शन, आराम से बैठे रहें।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, लंबा विजन लंबा रखो, तब जाके आप कुछ अच्छा काम कर पाओगे। समय लगता है, पैसा बनता है।
हम्म।
तो जितना लंबा समय, क्योंकि वनवास से आप क्या देखेंगे, ऐसा मतलब एक तरह से आपका शेयर खरीदा नहीं चला, या आपको मुश्किलें आई, या आपको पोर्टफोलियो बनाने में समय लगा, लेकिन अगर आपने उस समय का सही इस्तेमाल किया
हम्म। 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 हम्म।
तो आपको राजगद्दी मिलना तय है।
Correct sir.
इसी तरह से भगवान श्री राम की तरह आप भी चौदह साल, कितने लोग हैं जो चौदह साल के लिए शेयर खरीदते हैं।
हम्म।
एक दिन याद है मैंने पूछा, पूछा भी था ट्वीट पे कि आप अपनी पच्चीस साल के लिए आपने कौन सा शेयर खरीदा है या नेक्स्ट जनरेशन के लिए कौन सा खरीदा।
हाँ, यस यस, करेक्ट सर,
अच्छा लगता है ट्वीट करने के लिए, मैंने ये खरीदा नहीं जी, मैंने ये खरीदा, लेकिन पच्चीस मिनट बाद ही भाव देखना शुरू कर देते हैं, दो रुपये नीचे आ जाए तो ब्लड प्रेशर हाई।
हाँ, एब्सोल्युटली, ये नहीं होना चाहिए।
ये नहीं होना चाहिए। लंबा सोचें, वनवास की तरह लंबा सोचें।
हम्म।
वनवास में भी कुछ अच्छी चीज़ निकल के आती है।
Correct sir, long term.
Long term thinking
अगला अगर अवगुण रावण का माने तो इन्हें तो दिख रहा था कि परेशानी हो सकती है, कई सारी वार्निंग साइन आई, इन्होंने सारी ये इग्नोर करी, ये हमें क्या सिखा सकता है सर?
मतलब है ना, जितने अवगुण है ना, लोगों को अहंकार वाला लग सकता है कि रावण का तो बड़ा अहंकार था, एक ही साथ बड़ा दाव लगा दिया जिसकी हम बात कर रहे थे, ये सारी चीज़ें हैं, ज्ञान का इस्तेमाल।
हम्म। हाँ, करेक्ट सर
लेकिन मेरे हिसाब से दीप जो सबसे बड़ा अवगुण था ना, वो ये वाला है, गलती नहीं मानना।
जी। हम्म। गलती नहीं मानना, बिल्कुल सर।
इसको दो पार्ट में करूँगा, पहला गलती नहीं मानना और दूसरा उसे नहीं सुधारना।
हाँ, करेक्ट।
ठीक है,
हम्म।
गलती नहीं मानना, गलती नहीं मानना मतलब क्या है? समझो आपने कोई एक शेयर में निवेश कर लिया, ठीक है, जब किया था तो सब अच्छा लग रहा था, और ये ग्रुप बहुत बढ़िया कर रहा है, ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है, ठीक है, सब जब आप अच्छा सोचते हो तो ही करते हो, करेक्ट हो जाता है कई बार आपने जो सोचा उस तरह की वो परफॉर्मेंस कंपनी की नहीं आई, ग्रुप या कंपनी मुश्किल में आ गई, बिजनेस मॉडल जैसा सोचे थे वैसा नहीं हुआ, बड़ा एक्सपांशन प्लान सोच के आपने निवेश कर लिया, पता चला उस एक्सपांशन प्लान की वजह से ही कंपनी की बैलेंस शीट हो गई खराब, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन आप मानने को तैयार नहीं कि मैंने गलती की, मैंने तो सही लगाया था, आप कंपनी की गलती है।
जी। हम्म। यस, करेक्ट सर, हम्म। एब्सोल्युटली। हम्म। करेक्ट।
अब क्या कर लोगे भाई साहब, कंपनी की गलती है तो पैसे तो आपके लगे।
हम्म।
अगर जहां समझ में आएगा अरे यार ये गलत कर दिया, ध्यान नहीं दिया था कि बड़ा एक्विजिशन तो कर रहा है, बड़ा प्लांट तो लगा, लेकिन पैसे लाएगा कहाँ से लाएगा, तो अपना भी डेट है, प्रमोटर ने भी अपने शेयर प्लेज कर दिए, ये सारी दिक्कतें, तो बैलेंस शीट तो ख़राब होनी है, तो ये सोचा नहीं था, कोई बात नहीं।
हम्म। पैसे लाएगा कहाँ से? हम्म। करेक्ट सर।
तो पहली चीज़, जब तक आप डिनाइल मोड में है तब तक तो सुधार की गुंजाइश ही नहीं है ना।
हम्म। हाँ, एब्सोल्युटली। हम्म।
जब आप गलती मानेंगे तो ही सुधार करेंगे। तो पहली चीज़ आपको गलती मानना है, दूसरी बात मानने के बाद सुधारना है।
हम्म। हम्म।
कैसे?
इन्वेस्टर्स के लिए खराब क्वालिटी के शेयर ले लिए, कोई बात नहीं, पहली गलती है, बने रहेंगे, नहीं बेचेंगे दूसरी गलती।
हम्म। हम्म।
पाँच सौ रुपये वाला शेयर पचास रुपये और पाँच रुपये हो जाता है, लेकिन नहीं बेचेंगे ना पाँच सौ वाला दो सौ में बेचेंगे, ना तीन सौ में, ना पचास में बेचेंगे, और वो पाँच का हो जाएगा तब तक ही बैठे रहेंगे, कभी तो वापस पाँच सौ होगा।
यस। हम्म।
अरे भाई इससे बढ़िया कोई ढंग का अच्छा बेहतर स्विच करके वो देख लो, है ना।
करेक्ट। वो देख लो, बिल्कुल सर।
सो गलती माने भाई। दूसरी चीज़ ये कि कितने योद्धा ऐसे हैं जिन्होंने लड़े लड़े करते रहे करते, लेकिन जब उनको समझ में आ गया कि भाई, अच्छा, जैसे रावण के केस में समझिए, लंका दहन, लंका दहन पहले दिन थोड़ी हुआ युद्ध के,
हम्म। करेक्ट, लंबा समय लगा था, हाँ, वो क्या कर रहा था, बिल्कुल।
एक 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 योद्धा को भेजा राम रावण ने, एक एक की हालत खराब, मार पीट के भगा दिया, किसी का मार दिया, क्या कर दिया, लेकिन उसको समझ ही नहीं आ रहा, उसको लगता है ये बंदर है, क्या कर लेंगे, ये वन में घूम घूम घूमने वाले भगवान श्री राम ये क्या कर लेंगे।
बिल्कुल। हम्म। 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 ये क्या कर लेंगे, एग्जैक्टली। हम्म।
वो अहंकार और गलती नहीं माना कि मैंने गलती कर दी सीता जी को उठाकर, उसी में गया।
हाँ।
अगर टाइम, भगवान श्री राम ने पूरा मौका दिया, गलती मान लो वापस दे दो, तैयार ही नहीं भाई।
एग्जैक्टली, तैयार नहीं है।
तो अगर आप गलती मान लेते तो सुधार लेते।
हम्म। Correct sir.
तो ये चीज़ है आपके लिए, इन्वेस्टर्स के लिए खराब क्वालिटी का शेयर आ गया, गलती मान लो सुधार। ट्रेडर्स के लिए गलती मानने और सुधारने का तरीका स्टॉप लॉस एक ही है,
स्टॉप लॉस, हाँ, उससे छेड़छाड़ नहीं। हम्म।
जहां लगाना है लगाओ, आपकी मर्जी है वहां लगाओ, बर्बाद होने के पहले का स्टॉप लॉस लगा लो।
हाँ, करेक्ट। हाँ, <laughs> वो तैयार रखो।
<laughs> हाँ, सो भाई कोई बात नहीं, आपने गलत ट्रेड लिया, आपने सोचा था स्टॉक ऊपर जाएगा, मार्केट ऊपर जाएगा, सब कुछ है, लेकिन किस्मत तो आप नहीं पढ़ सकते ना।
हम्म। किस्मत है, एब्सोल्युटली
हो सकता है सब कुछ अच्छा समझने सोचने के बावजूद कुछ गलत हो जाए, कोई बात नहीं, हो गया हो गया, गलती मानो, सुधारो, स्टॉप लॉस लगाओ, ये राम, ये सबसे काम की चीज़।
राइट। तो इसके ये सबसे काम की चीज़ है। और इसके सामने राम भगवान से क्या सीखा?
पेशेंस,
पेशेंस।
इन्वेस्टर्स के लिए पेशेंस इज द की.
Correct sir.
ये है ना, ऐसा मार्केट अंदर डीप सबसे ज़्यादा पैसा किसका बनाता है मालूम है?
हम्म। हम्म।
जो इस मार्केट में कुछ नहीं करता, खाली इन्वेस्टमेंट करके बैठ जाता, कुंडली मार के ऐसे देखता रहता रोज, कुछ नहीं करता।
हाँ, कभी कभी
पैसिव इन्वेस्टर्स कई बार एक्टिव इन्वेस्टर्स से कहीं ज़्यादा पैसे बनाते हैं।
दिखा है सर।
जो मार्केट में टिका रहेगा पेशेंस के साथ वो पैसा बनाएगा।
हम्म। हम्म।
सौ का Sensex साठ हज़ार है, हज़ार का निफ्टी सत्रह हज़ार है, बिना कुछ किए।
है सत्रह हजार है, बिल्कुल है। हम्म।
नाइनटीन सेवेंटी नाइन में सौ था Sensex, आज साठ हज़ार है, सोच लो।
यस सर, साठ हजार है।
ये रिटर्न आता है मार्केट में बिना कुछ किए। अगर सिर्फ आप Sensex में पैसा डाल के बैठ गए, आप हज़ार की निफ्टी में पैसा डाल के बैठ गए, है ना, तो आज ये सिचुएशन है आपकी, बाईस तेईस साल में सत्रह अठारह गुना रिटर्न आ गया, करेक्ट, आराम से बैठ।
हम्म। बैठे हो आराम से, बिल्कुल परेशानी की बात नहीं है।
सो पॉइंट ये है कि आप पेशेंस बनाए रखें, और स्पेशली जब विपरीत स्थिति यानी बाजार खराब चल रहा है तभी तो पेशेंस, तेजी में कौन सा पेशेंस चाहिए भाई?
हम्म। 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 तभी तो पेशेंस। एग्जैक्टली।
<laughs> भाव ऊपर है तो अपने आप कॉन्फिडेंस ऊपर और पेशेंस बढ़िया है मेरा तो बस फर्स्ट क्लास है।
एग्जैक्टली,
<laughs> मंदी में चाहिए, जब आपके विपरीत बाजार चले तब पेशेंस बनाए रखें।
मंदी में चाहिए।
और जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए दीप ये जरूरी कि वो बाजार की चाल को समझ के ट्रेड करें। कई बार एक दिन ऊपर एक दिन नीचे, सुबह ऊपर दोपहर में नीचे, ये जो बार बार चाल बदलता है, ऐसी सिचुएशन में या तो आप पेशेंस के साथ अपना पेशेंस बना के सही लेवल पर एंट्री एग्जिट करें, न कर पाएँ तो कभी कभी दूर रहना भी ठीक है।
हाँ।
ट्रेड नहीं करना अपने आप में भी एक डिसीजन है।
एग्जैक्टली,
ऐसा नहीं कि आप डिसीजन नहीं ले रहे हो, नहीं करना भी डिसीजन है, और वो भी आपका पेशेंस टेस्ट करता है, धैर्य टेस्ट करता है।
हाँ, नहीं करना भी डिसीजन है, बिल्कुल करता है सर।
तो धैर्य के साथ बने रहेंगे, काम हो जाएगा।
डन सर। आखिरी सेट ऑफ अवगुण और गुण पर आते हैं सर, और इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्टर है, अच्छा सलाहकार या अच्छा साथी चुनना। तो पहले रावण के अवगुण से शुरुआत करते हैं। अच्छे सलाहकार को तो उन्होंने कभी सुना नहीं थ्रू आउट, हमने ये भी देखा था। जरा ये समझाएं सर।
अब जिसके सलाहकार बाली वाली जैसे हो, है ना, मतलब और भी जो भी उनके आसपास रहेंगे, या तो किसी ने उनको समझाया नहीं, या समझाया तो वो समझे नहीं।
समझे नहीं,
अगर आप ऐसे ही लोगों को साथ में रखोगे तो लाइफ में कैसे आगे बढ़ोगे?
कैसे आगे बढ़ोगे,
मतलब जिसका जैसा दिमाग हो वैसे ही एडवाइस करेगा, करेक्ट। अच्छे सलाहकारों को नहीं रखना और उनको नहीं सुनना अपने आप में बड़ी दिक्कत की बात है।
बड़ी दिक्कत की बात है
आप जैसे बनते हैं उस ये इस बात पर बहुत डिपेंड करता है कि आपके आसपास के लोग, आपके मित्रगण, आपके परिवारगण, वो लोग कैसे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छे सलाहकार को रखें। और मार्केट में अगर इसको लगाएं तो मतलब ये कि आपको खुद रिसर्च करनी चाहिए और खुद ना कर सकें तो एक्सपर्ट से ओपिनियन लें, यानी कि अच्छे सलाहकार आपके पास होने चाहिए।
जी, एब्सोल्युटली, हम्म, बिल्कुल,
खुद ही बन जाए तो बहुत ही बढ़िया, फिर तो आप किसको दोष देंगे। लेकिन एक दो हमेशा ऐसे रखने चाहिए ताकि आपको दोष देने के लिए कोई तो रहे <laughs> कि मेरी गलती होगी तो मेरी गलती के लिए मैं नहीं कोई और जिम्मेदार है, इसलिए भी आप कई लोग एक्सपर्ट रखते हैं, है ना, तो वो होता है।
एग्जैक्टली, हाँ, लगते हैं <laughs> बिल्कुल,
लेकिन बेहतर ये कि आप खुद को इतना काबिल बनाएं रिसर्च करने के, और नहीं कर पाए कोई बात नहीं, हर एक के पास टाइम, एनर्जी, स्किल्स नहीं होती।
नहीं होता है
सो आप दूसरे जानकार को रखें। ये इन्वेस्टर्स के लिए जो ट्रेडिंग है, तो ट्रेडिंग है ना जो वो अंदाज से करते हैं, डाउ देख के ये कर लिया, एस देख के वो कर लिया, सुबह ये दिख रहा है ये स्टॉक ऐसे थोड़ा मुझे लगता है दो रुपये, अरे आपको लगता है क्या, लगने में तो फिर पैसा ही लगता है।
एग्जैक्टली, फिर तो बाद में ही पता चलेगा उसका इम्पैक्ट।
हाँ, खाली लगने में से स्किल्स होनी चाहिए। आप ट्रेडिंग करें तो आपको कुछ डेटा हो, कुछ आपकी चार्ट्स हो, है ना, कोई ट्रेंड पकड़ने की ताकत हो, न्यूज़ को एनालिसिस करने की ताकत हो।
समझ हो वैसी,
कोई जैसे कोई खबर आ गई, इस खबर का कंपनी की ईपीएस पे पाँच परसेंट ईपीएस बढ़ सकती है, तो पाँच परसेंट ईपीएस बढ़ने पे ये पी मल्टीपल पर स्टॉक का रिएक्शन कितना होता है, समझो पच्चीस रुपए का होता है, तो पच्चीस तो नहीं होगा लेकिन दस बारह तो बढ़ सकता है।
करेक्ट सर,
तो आप वो सोच समझ के जब ट्रेड करेंगे ना तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़िया आएगा, और नहीं तो जैसे ही लिया और वहां से नीचे आते ही भाव, ब्लड प्रेशर ऊपर।
ट्रेड करेंगे तब आएगा, सब गया,
तो इसलिए ट्रेडर्स को लिए ये जरूरी कि स्किल के साथ ट्रेडिंग करें।
बिल्कुल। और भगवान राम का तो गुण हमने देखा था, उन्होंने तो हमेशा सही पाथ भी चुना और सही लोगों को सुनकर वो डिसीजन भी उन्होंने लिया।
सबसे बड़ी चीज़ ही भगवान श्री राम ने यही की आप देखो बाली और सुग्रीव दोनों में से एक को चुन सकते थे, सुग्रीव उन्हें मिले, उन्होंने सुग्रीव को चुना, साथ में हनुमान जी मिल गए।
हम्म। बिल्कुल। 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 हम्म।
ऐसा भक्त जो या ऐसा सहयोगी जो हर आदमी ज़िंदगी में चाहता है, है ना।
हम्म। एब्सोल्युटली।
कई सारे ऐसे ऋषि मुनि थे जिन्होंने उनको सही सही समय पर सही सही गाइड किया, है ना।
सही सलाह दी। बिल्कुल।
तो अच्छे सलाहकार चुनना, हालांकि ये भी एक पूरा टॉपिक हो सकता है डिस्कशन करने का, हाँ, कि अच्छा सलाहकार कैसे चुना जाए, ठीक है।
हम्म। एक्चुअली इस पर एक नया शो ही कर सकते हैं हम, कैसे चुने। हम्म।
लेकिन अच्छा सलाहकार चुनना ये अपने आप में बड़ी चीज़ है और ये राम में बड़ी क्वालिटी थी, सही साथी चुनने की क्षमता।
राइट।
सही साथी सही चुनना चाहिए तो रावण ने समझा दिया, लेकिन सही साथी चुनने की जो क्षमता है जो राम में, उससे हमें क्या सीखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं उस क्षमता से सीखने की बात कर रहा हूँ और वो सीखना चाहिए मल्टी बैगर।
क्षमता से सीखें। हम्म। करेक्ट सर।
क्यों उनका एक भक्त या मतलब वो सुग्रीव के भी नीचे थे हनुमान जी, तो बराबर है, वो सुग्रीव सुग्रीव के अंडर में काम करते थे एक तरह से, करेक्ट।
हम्म। जी जी। एब्सोल्युटली। हम्म। हम्म।
वो एक भगवान बन जाएंगे खाली भगवान श्री राम की पूजा करते करते, उनका उनका काम करते करते।
हम्म।
ये मल्टी बैगर कि किस इसमें इतना पोटेंशियल हो सकता है हनुमान में, ये श्री राम ने जाना।
हम्म। आप ऐसे आएगा। हम्म। यस।
ये हनुमान जी वो है जो पूरी की पूरी संजीवनी की जगह पहाड़ उठा लाएंगे, राइट।
यस सर, बिल्कुल।
ये सुग्रीव जो है ये मुझे पूरी वानर सेना दे देंगे
हम्म।
ये, और वो ऐसा जो खुद अपने आप स्ट्रगल कर रहा था।
करेक्ट।
तो ये मल्टी बैगर चुनने की कैपेसिटी आपको बनानी चाहिए।
हम्म।
ये कौन सा ऐसा स्टॉक है जो 10 गुना, 5 गुना, 15 गुना, 50 गुना हो सकता है। सारे के सारे नहीं होंगे, ऐसा नहीं कि भगवान श्री राम ने बाकी सब सभी इसी तरह कुछ कुछ निकले, अरे भाई 3-4 ढंग के निकल गए, काम हो गया ना।
क्षमता रखता है, नहीं होंगे। हम्म। आपका तो काम हो गया ना।
एक हनुमान जी मिल जाए तो भगवान श्री राम लंका जीत लेते है ना, बाकी सब हैं ही साथ में, तो बाकी सब आपके एवरेज परफॉर्मर मिल गए, लेकिन 2-4 मल्टी बैगर मिल गए तो आपका पोर्टफोलियो में काम हो गया।
करेक्ट सर, करेक्ट, वही हमने देखा। हम्म। तो तो फिर चांदी है। करेक्ट सर,
तो भगवान श्री राम की जो ये क्षमता थी अच्छे साथी पहचानने की, उससे बढ़िया मल्टी बैगर ढूंढने की हमें प्रेरणा मिलनी चाहिए।
प्रेरणा मिलनी चाहिए। बिल्कुल सर। तो ये इंटरेस्टिंग मज़ा आया सर ये सीख के कि कैसे आप राम के गुण और रावण के अवगुण दोनों से सीख ले सकते हैं।
दोनों से सीख सकते हैं दीप, ये बात सही है।
हम्म।
और सीखने की न तो कोई उम्र है, न कोई क्वालिफिकेशन है, और न कोई समय है, और न आप जिससे चाहें जब चाहे सीख सकते हैं।
हम्म।
तो कीप लर्निंग कीप अर्निंग। जिस दिन लर्निंग में से एल निकल के अर्निंग अपने आप शुरू हो जाएगी, है ना।
बने रहे। एब्सोल्युटली। <laughs> और वो साथ देने के लिए तो रोज़ हमारे साथ आप हैं ही, अर्निंग के लिए भी और लर्निंग के लिए भी। बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी, ये इंटरेस्टिंग शो हमारे व्यूअर्स के सामने पेश करने के लिए। राम और रावण के गुण और अवगुण से आप क्या सीख सकते हैं और फिर मार्केट में उसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं। राम और रावण के मार्केट मंत्र में बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। एक बार फिर से त्यौहार की आपको ढेरों शुभकामनाएं। बने रहिए Zee Business के साथ।